हेलो दोस्तों, Game of electronics में मैं राज आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज जो आप देख रहे हैं एलसीडी टीवी है, चाइना टीवी है, इसमें क्या हो रहा है यार, लाइट नहीं आ रहा, डिस्प्ले सब कुछ आ रहा है, साउंड वाउंड प्रॉपर मिल रहा है, लेकिन आपको लाइट नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप इसको कैसे फिक्स करें, तो आज आप वही देखेंगे। जैसे कि मैं आप ये खोल चुका हूँ, इसकी एलईडी स्क्रिप्ट जो है ये टूटी हुई है, ठीक है, ये ख़राब था, ठीक है, मार्केट ले जाने जाने से टूट गया, लेकिन मार्केट में इस तरह का मिल नहीं रहा है अभी, और बहुत सारा दिक्कत है, मैंने बहुत खोजा पर मिल नहीं पाया। तो आप उसके लिए क्या करें, इस टाइप की एलईडी आपको मिल जाएगी मार्केट में, ठीक है। ये थोड़ी बड़ी हो जा रही है, ठीक है, और ये काफ़ी स्लिम है, इसमें S M D L E D लगा हुआ है, इसमें नॉर्मल एलईडी लगा हुआ है, ठीक है। तो आप क्या करें, अब तो ये मिल नहीं रहा है, ऐसे भी टीवी खत मतलब बेकार है अभी आपका, तो आप ये लगा के भी काम चला सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करें, आप इसको जो कवर होता है इसको खोल के हटा दें, फिलहाल ये नहीं लग पाएगा अगर आप ये लगाएगा तो। और इसी को आपको किसी खास एंगल में लगा के, किसी खास एंगल में लगा के किसी ग्लू से चिपका दीजिए, जिस तरह भी आपको सहूलियत हो। और उसके बाद ब्लैक टेप ऊपर से लगा दीजिए, ताकि जो भी लाइट है वो लीक ना करे। ब्लैक टेप से आपको लाइट उतना लीक नहीं करेगा, ठीक है। तो मैं आपको पहले इसका कनेक्शन यहाँ से हटा के इस पर देख के फिर दिखाता हूँ। अगर ये आपको दिक्कत करेगा इतना तो इसको भी आप काट सकते हैं, और ट्रैक जहाँ जहाँ गया होगा वहाँ वहाँ आप इसको सोल्डिंग कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें कौन सा प्लस है और कौन सा माइनस है, वो चीज़ आप ध्यान से देख लीजिएगा, उसके हिसाब से इसमें वाइट प्लस होता है, ठीक है ना। तो मैं वाइट जो है उसको प्लस वाले एंड पे दे दे रहा हूँ, ठीक है। हम्म। उसके बाद देखिए अब टीवी को ऑन कीजिए, आप रिमोट से ऑन कर सकते हैं। अगर ये बटन ख़राब हो तो ये पावर जो की था इसको शॉर्ट करें, टीवी ऑन हो जाएगा। देखिए ऑन होते ही आपको लाइट जलने लगा। अब यहाँ पे डिस्प्ले आप देखिए, डिस्प्ले में अभी कुछ नहीं दिख रहा आपको, ठीक है, पर ये सब कुछ ठीक है। जैसे मैं इसको नज़दीक लाऊंगा, आप गौर कीजिएगा डिस्प्ले पे, देखिए देखिए इसको जैसे ही आप अच्छे से अगर इसको बैठा देंगे लाइट प्रॉपर हो जा रहा है, ठीक है। तो अगर नहीं मिल रहा है पार्ट्स तो उसका मतलब ये नहीं कि वो टीवी बेकार हो गया उसको फेंक दें। आप इस तरह भी करके, या फिर कस्टमर का है तो इस तरह करके आप उसको दे सकते हैं, और अपना है तो आप इस तरह करके खुद काम चला सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसी को फिक्स करना है, ठीक है। ध्यान रहे ये जो इन्वर्टर किट लगा हुआ है इस लाइट के लिए वो बारह वोल्ट का है, तो आपको बारह वोल्ट का ही लेना है। और पुराने एल सी डी में आता था सी एफ एल टाइप, वो वाला आपको यहाँ पे काम नहीं करेगा, ठीक है। तो अब मैं इसको फिक्स करके आपको दिखाता हूँ।
आपको क्या करना है, ग्लू भी देना है, उसके बाद टेप भी लगाना है, ठीक है, क्योंकि ग्लू जो है तुरंत नहीं चिपकेगा अच्छे से, कुछ समय लेगा। लेकिन और टेप खाली सिर्फ आप सिर्फ टेप लगाएंगे तो वो भी प्रॉपर नहीं होगा, क्योंकि जब भी एलईडी जलेगा तो हीट होगा और ये उस हीट होने से वो टेप खुद ब खुद छोड़ देगा। उसके बाद इस साइड से भी हल्का हल्का ग्लू आप दे सकते हैं ताकि ये आपका मजबूत हो। बहुत ज़्यादा भी ना लगाएं ताकि बाद में आपको दिक्कत निकालने में दिक्कत हो, ठीक है। अब इतना जब हो जाने के बाद, ठीक है, देखिए कुछ एंगल बनाना होगा आपको, पूरा आपको ऐसे नहीं लगाना है, थोड़ा सा एंगल लगा देना आपको। मतलब अगर ये जैसे देखिए थोड़ा सा एंगल इधर से आपको एलईडी नहीं दिख रही होगी, इधर से इधर से नहीं दिख रही होगी, लेकिन इधर से इधर से दिख रही है। इसका मतलब क्या हुआ है, ये थोड़ा सा बेंड करके लगाया, मतलब जैसे ऐसे है ना, थोड़ा सा ऐसे बेंड करके लगाया है ऐसे डिस्प्ले की तरफ, ताकि रिफ्लेक्शन अच्छे से हो, पूरा लाइट फैले और आपका जो डिस्प्ले क्वालिटी है, डिस्प्ले क्वालिटी का जो लाइट जो है वो प्रॉपर मिले, सब जगह अच्छा से मिले। तो इतना भी हो जाने के बाद अब इसको टेप से, पूरा लंबा टेप से आपको ढक देना है ताकि लाइट जो है वो लीक ना करे। एक लेयर होगा, मैं एक लेयर और लगा रहा हूँ ताकि ये और अच्छे से कवर कवर हो जाए और इसको थोड़ा सी मजबूती भी मिल जाए, क्योंकि इसके ऊपर से जो आप लगा हुआ था, जो मेटल का प्लेट लगा हुआ था, ये अब आप इसको नहीं लगा पाएंगे क्योंकि उतना स्पेस नहीं है और अभी मिल नहीं रहा है, जो एग्जैक्ट पार्ट्स जो इसमें लगा हुआ है वो मिल नहीं रहा है एलईडी स्ट्रिप। तो क्या करेंगे आप, उसको आप रख लीजिए ऐसे ही, इसको लगा के आप काम चला सकते हैं। और जब आपको सेम पार्ट्स मिलेगा तो आप उस तरह लगाइएगा, नहीं तो ऐसे भी आपका काम बिल्कुल अच्छे से चलेगा। और आप देख लीजिए अभी बिल्कुल अच्छे से पूरा अच्छा क्वालिटी का आपको लाइट मिल रहा है, कहीं लाइट कम नहीं है, हर एंगल पे आपको अच्छा लाइट मिल रहा है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। बाय।